हेलो प्यारे दोस्तों मैं डाक्टर विनोध तथा स्वामी दयानंद नेच्च्रोपेथी होस्पिटर में आपका स्वागत है आज हम इलाज करेंगे हमारी जो मन रोग है, मन की बिमारी है, गुस्सा करना, स्ट्रेस लेना, टेश्म करना, करना, डिप्रेशन उसको नेच्रोपेथी से कैसे ठीक एे जाता है थिको नेच्रोपेथी एप्लेटी नहीं होता है तता पानेच्रोपेथी से बनाऊ है पृथ्वी strongest से बनाौ वायू मोई हिसे सांस लेती, लॉग में मैं एक प्रसेंट पानी ते विन बना है अकाषते में अग्तवाई है अंदर अगनाशे, जठागनी, मैदा या जिसे हम कह सकते हैं कि पेंकरास है उससे हमार भोजन पच्छता है तो इस तत्वों की मदद से हम बेमारिया को इलाज कर सकते हैं तो आईए हम इसका इलाज करते हैं Use the substitute of anger, stress, tension and depression हम गुसा होना, दूसरा stress होना, stress से उपर depression हो जाती है means कोई ऐसी चीज है जिससे हम stress ले रही है financial हो सकती है, हमें diagnose में पता लगा कि हमें cancer है, हमें HIV है बहुत सरी, उसका stress, depression हो सकती है तो stress, tension, depression, गुसा होना, यह सभी चीजों से मिला हुआ है यह negative emotions है हमने एक बहुत अच्छा post to emotion लेके आना है laughing, उसका substitute है गुसे को गुसे से खतम नहीं किया जा सकता stress को stress लेने से खतम नहीं किया जा सकता tension को tension लेने से खतम नहीं किया जा सकता इन सब को खतम किया जा सकता है laughing से, हसते होए क्योंकि उस वक्त हम खुले अकाश में जैसे पक्षी उड़ता है उसी तरह हम उड़ रहे होते हैं जब हम हसते हैं, खूब हसते हैं दिल खोल के हसते हैं तो इसके अलबाव दूसरा जो हमने इलाज करना है प्रैक्टिस ओफ लाफ हमने प्रैक्टिस करना है लाफ की देखो प्रैक्टिस में के मैं प्रफेक्ट तो उसके हैविट बनेगी convert into हैविट हैविट बनने के लिए हमें क्या चाहिए अच्छे thoughts के मैंने खुश रहना है मुस्कराते रहना है हसते रहना है फिर उसके बाद उसका action लेना है चीज़े पर smile लेके smile को और deep कीजिए हसिए खिल खिला के हसिए और यह हैविट बनने चाहिए automatically आपके दिमाग में chemical जाने चाहिए उसके बाद walk and laughing 20 km आप चलोगे जितना चलोगे हसते हुए चलते रहिए उससे काया कि आप शुद air ले रहे हो और अंदर की आपको dust है आपके बीच में जिससे आपको गुसा हो रहा है जिससे आपको tension हो रहे है इससे आप depression में चले रहे हो वह बसम होगे अगनी बर लेगी ने जब प्यादर चलोगे तो आपके अंदर एक अगनी बर लेगी तो हसते है यह चलते है यह 20 km धेली चली एक मैने तक तो आपको ना गुसा होगा ना टेंशन होगी ना स्ट्रेस होगा ना इप्रेशन होगी आगे open mouth and short eats ठीक हमने अपना यह जो बुल है यह मूँ है इसको हमने खोल देना है और दानत को दिखाना है और हस्ते हुए इसको शो करना है ठीक जितनी इसकी प्रैक्टिस की जाएगी सभी टैम उतने ही आपको जो emotions है उसके उपर आपकी जो capture है जो आपकी मजबुतिवो जा हो जाएगी क्योंकि बार-बार करने से अपना मूँ खौलिए और इसमें दान को दिखाईए जितने बार दिखाऊगे उससे कहा है कि आपकी इसके उपर mastery हो गई है आप में ऐसी quality है कि आप हस हमें automatically खुश रह सकते हो हस सकते हो तो पहले आपने उसको धका रिया जैसे पहा काड़ों में ज्यादा तो वहां से धुका लगता है वो समुदर तक पानी जाता है फिर वहां से पानी आता है ऐसे circle चलता है आपके life में आप हसोगे तो और जाना हसोगे ठीक laugh plus dance plus voice आपने हसते हुए voice निकाल सकते हो यह एक voice है उससे कहा के आपकी जो तरंगे हैं मन की एक laughing music तो उसके साथ आप dance केजिए तो अपने आपको इस बात में इतना beat में mix कर लीजिए कि आपके लिए second में ना हो बुसा गहने के लिए tension लेने के लिए stress लेने के लिए depression में जाने के लिए तो ऐसा अगर आप करोगे तो जो हम naturally इसको ठीक करना जाते हैं वो कर सकते हैं ठीक तो इस नियमों को एक बार फिर मैं बता देता हूं यू substitute of anger, stress, tension and depression laughing आपने हसना है रोज हसना है एक घंड़ा fix कर लेना है कि मैंने कोई काम नहीं करना चाहिए मैं गुसा करता हूं तो गुसी का हल गुसा नहीं है पर आप एक घंड़ा practice करोगे laughing कि उसकी दिल खोल के हसना है without any reason, without किसी reason के आप हस सकते हैं क्योंकि आप akash में पक्षी जैसे उड़ते है ऐसे उड़ना है मैं हस राहा ह tread और पक्षी के तर्ण अदर उड़ना है practice of love इसकी practice करते जाना है जैसे एक गंटा का daily करना है धेर धेर ओर practice किसे इसको habit बनाना है हार चीज की जब habit बन जाते है तो automatically आप हमेशे हसते रहोगे stress रही का नहीं जहाँ दिं होता है वहां अवां गात रही नहीं सकती ऐसा है ना जहां दिन होता है वहां रात रह नहीं सकती, जहां अंधेरा होता है वहां दिन नहीं होता, इसलिए आपको दिन को लेकर आना है, जहां ग्यान होता है वहां अग्यान नहीं रह सकता, आपसे प्योन औक्सीजन आईगी लिए उससे अगनी होगी उससे जितना भी डिस्ट है वो खतम होगगा उससे आपका स्ट्रेस खतम होजाएगा क्योंकि गैंस होती है ना, पेट में मल हो उसमें गैंस बनती है उससे गैंस स्ट्रेस होता है, टेंशन होते है, सरदर्द होता है ओपन माउथ एंड शोर टीथ, किसी कोई भी आई हमेशा ही अपना माउथ खोल के खिए और दान को दिखाईए ठीक, यह expression आपको अंदर से इतना confidence लेके आएगा, कि दूसरा महसूस करेगा कि आप में आत्मिश्वास है तो आप हर चीज, हर क्षित्र में सफ़ल होते जाओगे, जिलिसे से भी गुसा होता है, बहुसाए negative emotions है उस सबसे अच्छा है, हसना smile करना, जिससे एक express होता है कि आप खुश हो, laugh, dance and voice, कुछ टेम ऐसा निकालिए जिसमें आप dance करें, voice निकालें, और हसिये दिल खोल के, हर moment में आपको हसते रहना है तो मुझे उमीद है, तीस दिनों के अंदर अंदर है, आप इसके उपर विजय प्राप्त करें लोगे, अगर आपको कोई भी डाउट है, तो में आपको कोई भी डाउट है, तो में मोबाइल नमबर है, 9554-925, एक बफिर नोट करें लो, 9356234925, ओके, थेंक यू